Political science से अगर आप एडमिशन IGNOU में लेना चाहते हैं तो ख़ास तौर से ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में ma political science में IGNOU में आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं, कैसे सारी चीज़ें रहेंगी उस चीज़ को बताऊंगा। साथ ही मैं आपको अपना व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दूंगा जहां पर मैं आपको पढ़ाऊंगा भी और सारी इन्फॉर्मेशन वहां से आपको मिल जाएगी और ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। जो भी मैं क्लास पढ़ाऊंगा उसका कोई आपको चार्ज नहीं देना पड़ेगा और सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे ग्रुप से ज़रूर मिल जाएगी। और ma political science में अगर आप IGNOU से अगर आप करने की सोच रहे हैं तो ma political science में आपका एडमिशन कैसे होगा, यहाँ पर एग्ज़ाम कितने होते हैं, आपकी फीस कितनी लगी लगेगी और एडमिशन अभी हो रहा है या नहीं हो रहा है, सारी चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। खास तौर से इस वीडियो जो आपको रहेगा ग्रुप के थ्रू, जो व्हाट्सएप ग्रुप का मैं लिंक दूंगा नीचे, जैसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे वहां पर व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, वहां से जाकर के आप सीधा उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां आपको ग्रुप में से सारी जानकारी आपको जरूर मिले। इसके बारे में आखिर में हम लोग जरूर बात करेंगे, ठीक है। तो एक चीज मैं बता दूं, आप सभी लोग अगर ma political science, master of political science में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप IGNOU यूनिवर्सिटी में ले सकते हैं। चाहे आपने कहीं से भी अपनी ग्रेजुएशन कर रखा है, आपने कहीं से भी बीए कर रखा है, चाहे IGNOU से, बहुत सारे बच्चे आपने आदर्श यूनिवर्सिटी से, किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपने बीए कर रखा होगा तो आप IGNOU में एडमिशन ले सकते हैं। सबसे पहले अगर मैं फीस की बात करूं तो प्रेजेंट टाइम में जो IGNOU की फीस है कितनी है, 78,000, यानी 7800 रुपये अभी फीस चल रही प्रेजेंट टाइम में, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि खास तौर से मीडियम कौन सा रहेगा, खास तौर से बच्चे पूछते हैं कि कौन, हिंदी और इंग्लिश आप दोनों मीडियम ले सकते हैं IGNOU में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे मान लीजिए, सपोज कीजिए अगर किसी बच्चे ने इंग्लिश मीडियम में एडमिशन ले लिया है तो आप अपना एग्जाम हिंदी में भी लिख सकते हैं। अगर आपने मान लीजिए कि आपने हिंदी मीडियम में एडमिशन ले रखा तो इंग्लिश में भी आप एग्जाम को लिख सकते हैं। एग्जाम को लिखने की कोई बाध्यता नहीं है, आप जिस मीडियम को लेंगे उसी मीडियम में आपको IGNOU की तरफ से बुक मिलेगी। प्रेजेंट टाइम की फीस मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और एडमिशन लेने के लिए एक चीज मैं बता दूं, आप सभी के पास कम से कम ग्रेजुएशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास ग्रेजुएशन की मार्कशीट है तब आप IGNOU में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। दसवीं टेंथ की मार्कशीट, ठीक है, ट्वेल्थ की मार्कशीट और ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपको लगेगी। और IGNOU में एडमिशन लेने के लिए कोई भी प्रोविजनल, अगर मैं बात करूं खास तौर से जो माइग्रेशन लगता है, प्रोविजनल नहीं बल्कि जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगता है, IGNOU में माइग्रेशन सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं पड़ सकती पड़ती है। IGNOU विदाउट माइग्रेशन सर्टिफिकेट के आपको ए, होगा।
दूसरी सबसे बड़ी बात, अ, इस टू आप सभी के मन में सवाल होगा, IGNOU में जो आप सभी का एग्जाम होगा ना वो ईयरली बेस पर होगा। कब होगा? ईयरली बेस पर। मा-, खास तौर से अगर मान लीजिए अगर आपने अभी जुलाई 2023 के एग्जाम चल रहे हैं, ठीक है, कब? जुलाई 2023 का चल रहा है। अगर आप जुलाई 2023 में अगर आप अपना एडमिशन करवाते हैं तब आप अगले साल जून दो, अ, जून 2024 में एग्जाम देंगे, यानी एग्जाम साल में एक बार होता है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो अगर फर्स्ट ईयर के अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूं तो देखना फर्स्ट ईयर में टोटल 4 बुकें हैं। कितनी बुकें हैं? MPS 1, MPS 2, MPS 3, MPS 4। देखो ए-, IGNOU में पो-, ma political science का कोड क्या है? MPS, MPS, MPS का मतलब मास्टर पॉलिटिकल साइंस, ये कोड है। IGNOU में कोड चलता है, यानी ma political science को MPS के नाम से जाना जाता है। तो फर्स्ट ईयर जो आपका रहेगा, फर्स्ट ईयर में टोटल 4 सब्जेक्ट हैं, 4 बुक आपको मिलेगी और एग्जाम भी 4 होगा। IGNOU में क्या आपको आपका जैसे मान लीजिए अगर आपने अगर जुलाई 2023 सेशन में लिया, अगर मान लीजिए अभी आपने अगस्त में, सितंबर में या जुलाई में या जून में कभी भी अगर आपने 2023 में एडमिशन लिया है तो आपका जो एग्जाम होगा अगले साल जून 2024 में होगा। IGNOU में जा-, मान लीजिए अगर आप एडमिशन लोगे ना तो ये चारों सब्जेक्ट का आपको असाइनमेंट भी बनाकर जमा करना पड़ेगा, ठीक है। एक चीज मैं बता दूं, यहां पर क्या होता है, आपको असाइनमेंट प्लस एग्जाम दोनों चीजें करनी पड़ेगी और दोनों में पास होना जरूरी है। असाइनमेंट से क्या होता है, आपके मार्क्स अच्छी खासी आ जाते हैं, परसेंटेज अच्छी खासी बन जाती है और असाइनमेंट जो होता है वो ती-, 30% होता है और 70% एग्जाम का होता है, ठीक है। ये यहाँ पर चलता है। फर्स्ट ईयर में टोटल कितने सब्जेक्ट हैं? 4 सब्जेक्ट होंगे, 4 असाइनमेंट बनेगा, 4 ही एग्जाम होगा, ठीक है। सेकंड ईयर में जो रहता है, देखो फर्स्ट ईयर में 4 सब्जेक्ट है, चारों सौ सौ नंबर का रहता है। कितना? सौ सौ नंबर का रहेगा। चारों पेपर कितने? हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है। और सेकंड ईयर में जो रहता है, थोड़ा सा मैं बताऊं, वैसे सेकंड ईयर में जब आप लोग आएंगे तो मैं आपको बता ही दूंगा सेकंड ईयर में कैसे चीजें रहेंगी। उसके लिए तो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लेना, जहां पर आपको क्लास भी मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। सेकंड ईयर में सब्जेक्ट बहुत ज्यादा रहते हैं। यहाँ पर क्या रहता है, यहाँ पर सारे जो सब्जेक्ट है ना 50-50 नंबर के रहेंगे, ठीक है। कितने? 50-50 नंबर के रहते हैं। यहाँ पर, अ, आपको लगभग 7-8 सब्जेक्ट होता है, ठीक है। वो चूजिंग जब सेकंड ईयर की होगी तो मैं आपको बता दूंगा। और एडमिशन के बारे में खास तौर से हम लोग बात करते हैं, अभी देख लेते हैं। देखिए इस पोर्टल से IGNOU का एडमिशन लिया जाता है। अभी IGNOU का जो एडमिशन है वो स्टार्ट है, जुलाई 2023 साइकिल का एडमिशन चल रहा है। एक चीज़ मैं बता दूं, अभी जो एडमिशन की लास्ट डेट क्या है, 31 जुलाई। एक चीज़ मैं आप सबको बता दूं, जो एडमिशन होगा वो कम से कम पूरा अगस्त चलेगा, ठीक है। पूरा अगस्त एग्जाम आपका एडमिशन होगा और सितंबर के मंथ में भी एडमिशन होता रहेगा। तो अगर मैं बता दूं ये लास्ट डेट जो 31 है ना, इसको बढ़ा दिया जाएगा और ये कई बार अभी बढ़ेगी। अगस्त में अगर पूरे अगस्त के महीने में आप एडमिशन ले सकते हैं, सितंबर में आप एडमिशन ले सकते हैं। और IGNOU में जो एडमिशन होता है 2 बार होता है, एक तो जुलाई सेशन में होता है, दूसरा फिर जनवरी सेशन होता है, यानी साल में दो बार एडमिशन होते हैं। तो आप कभी भी एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप जुलाई सेशन में, अभी अगर आप जुलाई सेशन में एडमिशन लेते हैं तो आपके अगले साल बाद एग्जाम होगा। एडमिशन लेने के लिए आप, आपको इसी पोर्टल पर आना होगा और यहाँ पर सारी चीज़ें, यहाँ पर जैसे लिख रखा ना, click here to new registration, आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा और इसके बाद जाकर के आप साइबर कैफे वाले के पास जाकर के इसको आप एडमिशन ले सकते हैं। और एडमिशन के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा मैं बता देता हूँ। जैसे टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन का आपका सारा लगेगा और एक फ़ोटो लगेगी और सिग्नेचर लगेगा। इतनी चीज़ें लगती हैं, माइग्रेशन नहीं लगता है, ठीक है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपको IGNOU में नहीं देना पड़ेगा। और एडमिशन जब आप ले लेंगे, मान लीजिए आपने एडमिशन करवा लिया तो एडमिशन तुरंत कंफर्म नहीं होता, एडमिशन कंफर्म होने से कम से कम 15 से 20 दिन लगेगा या महीना भी लग सकता है एडमिशन को कंफर्म होने में आपका, ठीक है। तो टेंशन मत लीजिएगा, ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप जरूर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और आ, अगर आप IGNOU में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको क्या होगा, आपको एक स्टडी सेंटर मिलेगा, एक रीजनल सेंटर मिलेगा। क्या मिलेगा आपका? एक स्टडी सेंटर होगा जहां पर क्लासेस के लिए होता है। वैसे IGNOU में क्लासेस बहुत कम होती, रेयर केस में होती है, ठीक है। तो वैसे मैं, मैं ही आपको सारा गाइड कर दूंगा, तो आपको किसी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप ma political science में एडमिशन लेना चाहते हैं तो बेझिझक जा करके आप अपना एडमिशन करवा सकते हैं, ठीक है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। और चीज़ों की हम लोग बातें कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग थोड़ी सी बुक की बात कर लेते हैं। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, हमारा जो पहली बुक रहेगी उसका क्या नाम रहेगा, पॉलिटिकल थ्योरी रहेगी, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, राजनीतिक सिद्धांत बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में बोला जाएगा पॉलिटिकल थ्योरी। इसका पेपर कोड क्या है, MPS 001 रहेगा। ये बुक आपकी रहेगी। इसका सिलेबस आप यहाँ पर देख सकते हैं, बुक में सिलेबस में क्या लिखा गया है, ठीक है। सिलेबस आप यहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं। मोस्टली थ्योरी वाला जो पॉलिटिकल थ्योरी का सिलेबस रहेगा वो रहेगा। फर्स्ट ईयर में हमारी जो दूसरी बुक रहने वाली है वो क्या रहेगी, international relation theory and problems, यानी इंटरनेशनल रिलेशन को लेकर के थ्योरी और प्रॉब्लम क्या है। दूसरी MPS 02 वाली हमारी बुक रहने वाली है, ठीक है, दूसरी बुक रहेगी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में क्या क्या समस्याएं उसको लेकर के रहेगी हिंदी मीडियम में, और हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में बुकें आएंगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चैप्टर के नाम लिखे गए हैं। देखो MPS 01 जो उसमें लगभग 29 चैप्टर हैं, कितने, 29 चैप्टर रहेंगे पहली बुक में। दूसरी जो हमारी बुक रहेगी उसमें टोटल अगर मैं बात करूं, टोटल कितने चैप्टर हैं, 35 चैप्टर हैं। कितने, दूसरी बुक में हमारे 35 चैप्टर हैं, यानी 35 यूनिट या 35 चैप्टर रहने वाले हैं। तीसरी जो बुक हमारी रहने वाली यहाँ पर देखिएगा, इंडिया डेमोक्रेसी एंड डेवलपमेंट, ये तीसरी बुक है, क्या है, MPS 003, ये थर्ड बुक हमारी रहने वाली है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगी, ठीक है। और इस थर्ड बुक में अगर हम बात करें तो लगभग इसमें आप देखेंगे तो 27 चैप्टर हैं, 27 चैप्टर्स रहेंगे, ठीक है।
ये सारे मैं आपको पढ़ा दूंगा, चिंता मत कीजिए, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। सारी चीज़ें असाइनमेंट असाइनमेंट में हर चीज़ के बारे में आपको बता दूंगा, असाइनमेंट कैसे बनाते हैं, IGNOU में कब एग्जाम होता कब नहीं होता, ये सारी चीज़ें मैं ही आपको गाइड कर दूंगा। तो आपको इस वीडियो कंप्लीट वीडियो है, साथ में क्लासेस की मैं सारी चीज़ें आपको बता दूंगा और विदाउट आपको कहीं पर भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं जितनी आपकी हेल्प कर सकता हूँ, मदद कर सकता हूँ, मैं पूरी आपकी मदद जरूर करूँगा। और अगली हमारी जो फोर्थ बुक रहेगी फर्स्ट ईयर में, टोटल चार बुकें रहने वाली हैं, comparative politics issue and trends, ये ये रहेगी हमारी comparative politics issue and trend MPS zero zero four, ये हमारी चौथी बुक रहने वाली है। और इसमें आप यूनिट देख लीजिए कौन कौन सी यूनिट है। लगभग इसमें अगर हम मैं बात करूं तो ये हमारी जो बुक रहेगी इसमें थर्टी यूनिट है, यानी तीस चैप्टर रहेंगे, ठीक है। ये चारों बुक ही रहने वाली, कौन कौन सी बुकें हैं मैंने आपको बता दिया, ये सारी हमारी बुक रहने वाली हैं, ठीक है। चलिए मैं थोड़ा सा व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में भी आपको बात कर लेता हूं कि व्हाट्सएप ग्रुप से आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। खास तौर से मैं इस, इस बात में बता दूं, इसमें सिक्योरिटी रीजन जरूर रहेगा। खास तौर से आप एक दूसरे के नंबर को नहीं शो कर पाएंगे, सिर्फ आपको मेरा नंबर शो होगा, ठीक है। तो इसमें अभी बहुत ही कम, अभी नया नया ग्रुप बनाया, क्योंकि अभी मुझे नए जुलाई 2023 या जनवरी 2024 वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए बिल्कुल नया ग्रुप बनाया गया है। अभी इसमें आप सभी लोग ऐड हो जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये पूरी सिक्योरिटी रहेगी, आपको सिर्फ मेरा नंबर शो करेगा, एडमिन का नंबर शो करेगा। और एडमिन नंबर में अगर मैं बता दूं तो मेरा ही नंबर है, ठीक है। मेरा नाम रजनीकांत मिश्रा है, ठीक है। मैं एमए हिस्ट्री और ma political science दोनों को मैं पढ़ाता हूं। और दूसरी बात एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेरे पास बैचलर वाले भी बच्चे हैं, मैं बीए में भी पढ़ाता हूं, तो दोनों सारे मेरे पास ग्रुप हैं। तो मेरे पास वैसे आ, क्लासेस बहुत ज़्यादा रहती हैं, ठीक है। तो मैं आप सबको जितना मदद होगी, जितना पढ़ाना होगा, जितना बताना होगा, मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। अगर आप ma political science में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपको कोई भी समस्या रही है तो आप डायरेक्ट इस ग्रुप में आकर के आप मेरा नंबर से आप कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं। जैसे पॉसिबल होगा तो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। एक चीज़ मैं बता दूं, ये व्हाट्सएप जो ग्रुप रहेगा आपकी मदद के लिए रहेगा, आपकी हेल्प के लिए रहेगा और मैं आपको हमेशा गाइड करता रहूंगा, ठीक है। कोई समस्या वाली बात नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं बता दूं, इसमें कोई किसी का नंबर नहीं दिखेगा आपको, सिर्फ मेरा नंबर शो करेगा, बाकी किसी ग्रुप के मेंबर का आपको नंबर नहीं शो करेगा। इसमें सिक्योरिटी रीजन, क्योंकि अगर किसी और का शो करेगा तो यानी कोई किसी को फोन कॉल नहीं कर पाएगा, सिर्फ आप मेरे को सिर्फ कॉल कर सकते हैं। आप मेरे से सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। जब भी कोई इंफॉर्मेशन होगी, जब भी कोई जानकारी होगी इस ग्रुप में आपको जरूर मिलेगी। कब आपको असाइनमेंट जमा करना है, कब क्या करना है, कैसे असाइनमेंट बनाना है, कब क्लास होगी, सारी मैं क्लास इसमें आपको लिंक मिल जाएगा। इसमें हमेशा आपका लिंक, आपको क्लास के लिए लिंक आता रहेगा, इसलिए आपको किसी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो आप अगर IGNOU में सोच ही लें कि IGNOU से अगर आपको ma political science करना है तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, बेझिझक कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, मैं बता भी देता हूँ, nine zero three four seven four seven one five eight, ठीक है। मेरा नाम मैंने आपको बता ही रखा है, आपको वैसे भी शो ही करेगा इसमें आपको आकर के, तो आप इसको कर सकते हैं। अगर आप एडमिशन लेने में कोई दिक्कत आती तो मेरे से कॉल जरूर कर लेना। जितना मेरे से मदद हो पाएगी ma political science में 2 साल, उतना मैं आपको जरूर मदद करने की, हेल्प करने की जरूर कोशिश करूंगा, ठीक है, जितनी भी हो पाएगी, ठीक है। तो एडमिशन लेना चाहते तो आप बेझिझक ले सकते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं या ग्रुप में से भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है, ग्रुप में भी पूछ सकते हैं, आप मेरे को कॉल भी कर सकते हैं, तो कोई समस्या वाली बात नहीं। जरूर फीस मैं बता देता हूं भाई मेरे, फीस जो अभी अठहत्तर सौ रुपये है बुक के साथ है, ठीक है, बुक के साथ अठहत्तर सौ रुपये। अगर आप IGNOU की बुक नहीं लेना चाहते हैं तो आपकी जो फीस रहेगी वो कितनी हो जाएगी, थोड़ा पंद्रह परसेंट कम हो जाएगा, ठीक है। तो एडमिशन जा करके ले सकते हैं। अगर कोई भी सवाल होगा तो मेरे से जरूर पूछना। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।